तो चलिए शुरुआत करते हैं Sweet Combat Part 2 की। चैंग यानान और शाओमी Ming Tian का शेड्यूल देख रहे होते हैं। Ming Tian आइसक्रीम की शॉप में होता है तो फिर वो देखता है कि वहाँ पर Fang Yu आ रही है। तो फिर वो शॉप के ओनर से बोलता है, क्या तुम ये स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बचा सकते हो उस कस्टमर के लिए? फिर Fang Yu वहाँ पर आती है और आइसक्रीम मांग रही होती है। तो फिर वो ओनर बोलती है कि उस लड़के ने आपके लिए स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम को पहले से रिजर्व कर रखा है। लियोगान चैंग यानान के फादर के साथ प्रैक्टिस कर रहा होता है तो फिर उसके फादर एक स्ट्राइक मारते हैं। फिर लियोगान बोलता है, क्या ये डेथ स्ट्राइक है? तो फिर उसके फादर बोलते हैं कि ये सिर्फ वन टेंथ है डेथ स्ट्राइक का। चैंग यानान के फादर बताते हैं कि इस मूव में मैं बेस्ट नहीं हूँ, बल्कि मेरे सीनियर थे। चैंग यानान के फादर बोलते हैं कि वो अब मर चुके हैं। तो फिर लियोगान बोल रहा होता है, क्या आप मुझे ये मूव सिखाओगे? तो फिर उसके फादर मान जाते हैं। तियान कार स्टेशन में ट्रेनिंग कर रहा होता है। अगले दिन लियोगान और यी चेन लिस्ट देख रहे होते हैं फाइटर्स की। तो फिर वो दोनों सेम ग्रुप में होते हैं और उस ग्रुप में तियान भी होता है। तो फिर लियोगान यी चेन से पूछता है, क्या तुम उसे जानते हो? तो फिर वो हाँ बोलता है। चैन Ming Tian को देख लेता है और वो उसे रुकने के लिए बोल रहा होता है, पर वो नहीं रुकता। तो फिर वहाँ पर यी चेन जाता है और उसे बोल रहा होता है, कल ही मैंने तुम्हें पीटा है। यी चैन उसकी चेस्ट पे हाथ रखकर थोड़ा पुश कर रहा होता है, तभी वहाँ पर Fang Yu आती है और वो उसकी हाथ की एक उंगली मोड़ देती है। फिर लियोगान वहाँ पर आता है और वो उनसे सॉरी बोलता है। Ming Tian बोलता है कि मैं ट्रेनिंग कर रहा हूँ और मैं तुमसे टूर्नामेंट में मिलूंगा। Fang Yu एक जगह पर जाती है और वो बोल रही होती है कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे। लियोगान यी चेन के साथ बॉक्सिंग क्लब में होता है। तो फिर यी चेन उसे बताता है कि Ming Tian मेरे साथ हाई स्कूल में था और मैंने सुना था कि उसके जो डैड थे वो एक बॉक्सर थे, इसलिए मुझे लगता था कि Ming Tian में थोड़े स्किल होंगे, पर वो मेरा सिंगल ब्लो भी नहीं झेल पाया। लियोगान यी चेन से बोलता है, मैंने सुना है कि तुम उसे परेशान करते थे, बट मैं आपसे ये नहीं सुनना चाहता हूँ, ये तुम्हें मैं वार्निंग दे रहा हूँ। Fang Yu, चैंग यान और शाओमी कहीं जा रहे होते हैं। तो फिर Fang Yu को फ़ोन आता है और वो उनके साथ नहीं जा पाती है। Fang Yu वहाँ से चली जाती है। तो उसका भाई उसे पिक करता है और उसे बताता है कि आज हम चेयरमैन वांग के बेटे से मिलने वाले हैं। Ming Tian एक होटल में होता है, वहाँ पर उसे एक वेटर का काम मिला होता है। फिर वो दोनों वहाँ पर पहुँचते हैं। तो फिर जो मिस्टर वांग का बेटा होता है वो Fang Yu से पूछ रहा होता है, क्या मैं तुम्हें याद हूँ? हम दोनों सेम एलिमेंट्री स्कूल में थे और हम डेस्कमेट भी थे। ये वही लड़का होता है जिसने कि Fang Yu का गिफ्ट नहीं लिया होता है और वो उसे फ्रीक बुला रहा होता है। फिर Fang Yu थोड़ी देर के लिए बाहर जा रही होती है। तो फिर वो देखती है कि वहाँ पर एक वेटर है और वो वेटर Ming Tian होता है। Fang Yu बाहर होती है। फिर थोड़ी देर बाद Ming Tian बाहर जाता है और वो एक जगह पर खड़ा होता है। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ पर मिस्टर वांग का बेटा आता है और वो Fang Yu से बात कर रहा होता है। मिस्टर वांग का बेटा Fang Yu से बोल रहा होता है कि मेरा थोड़ी देर में बर्थडे है और मैं पार्टी रख रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ पर आओ। जब हम छोटे थे तो मेरे बर्थडे पार्टी में आना चाहती थी। Fang Yu बोलती है कि तुमने मुझे मना कर दिया था और तुमने मुझे फ्रीक भी बोला था। Ming Tian को याद आता है कि उसने Fang Yu को फ्रीक बोला था। मिस्टर वांग का बेटा बोलता है कि ये बात मैं कैसे भूल गया, पहले मैं इमेच्योर था बट अब मैं तुम्हें पसंद करने लग गया हूँ। फिर Fang Yu मना करती है और वहाँ से चली जाती है। तो फिर मिस्टर वांग का बेटा किसी से बात कर रहा होता है फ़ोन पे और वो बोल रहा होता है कि काम नहीं बना, वो अभी भी पहले की जैसी ही है। फिर वो बोलता है कि अगर मेरे डैड इंसिस्ट नहीं करते तो फिर मैं कोई कनेक्शन फॉर्म नहीं करता इनकी फैमिली के साथ। फिर वो सारे अंदर बैठे होते हैं और खाना खा रहे होते हैं। मिस्टर वांग Ming Tian से एक बोतल आने को कहते हैं वाइन की।
फिर मिस्टर वांग का बेटा Fang Yu को इनवाइट करता है अपनी बर्थडे पार्टी में और उससे बोल रहा होता है कि अगर तुमने मना कर दिया तो फिर मैं तुम्हारे ग्रैंडपा को फेस नहीं कर पाऊंगा। Ming Tian वाइन डाल रहा होता है उसके ग्लास में, तभी अचानक से वाइन उसकी पैंट पर गिर जाती है। वो सबसे माफ़ी मांग रहा होता है और थोड़ी देर बाद वहाँ से जा रहा होता है। फिर उसके पास Fang Yu आती है। Fang Yu पूछती है तुम फायर कर दिया गया? तो फिर Ming Tian बोलता है ये मेरी गलती है। फिर Fang Yu पूछ रही होती है क्या तुमने जानबूझकर किया? तो फिर वो मना कर रहा होता है। Fang Yu बोलती है कि मैं मार्शल आर्टिस्ट हूँ और मैं तुम्हारी मूवमेंट देख रही थी, तुमने ये जानबूझकर किया है। फिर उससे पूछती है मुझे बताओ तुमने मेरी हेल्प क्यों करी? Ming Tian उसको सॉरी बोलता है और कहता है कि मैंने तुम्हें पहले फ्रीक कहा था, मुझे उसके पीछे की स्टोरी नहीं पता थी। फिर Ming Tian उसे जा रहा होता है तो फिर Fang Yu उसे रोकती है। Fang Yu बोलती है तुमने मेरी हेल्प करी, इस वजह से मैं तुम्हें डिनर ट्रीट करूँगी। तो फिर वो दोनों एक शॉप में जाते हैं और वो शॉप सुनहाओ की मॉम की होती है। फिर वो दोनों वहाँ पर खाना खा रहे होते हैं। तो फिर जो Fang Yu के बाल होते हैं वो उसके खाने को टच कर रहे होते हैं। तो फिर Ming Tian उन बालों को दूर हटाता है। Fang Yu उसकी तरफ देखती है और उसे thank you कहती है। फिर वहाँ पर सुनहाओ आता है और वो उन दोनों से पूछ रहा होता है कि तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो फिर Fang Yu बोलती है कि मैं Ming Tian को ट्रीट दे रही हूँ। Fang Yu को कॉल आता है और वो वहाँ से चली जाती है। तो फिर सुनहाओ Ming Tian से पूछ रहा होता है कि तुम्हारा क्या रिलेशन है Fang Yu से। Ming Tian बोलता है कि हम दोनों स्कूल मेट्स हैं। तो फिर सुनहाओ उससे पूछ रहा होता है क्या तुम मेरी हेल्प करोगे, मैं Fang Yu को पसंद करता हूँ। Fang Yu अपने घर पर होती है और वो सोच रही होती है Ming Tian के बारे में कि कैसे उसने उसके बाल हटाए थे खाने पे से। फिर वहाँ पर उसका भाई आता है और वो उसे कह रहा होता है क्या मैं मिस चेन को कहूँ तुम्हारे लिए खाना बनाने को। Fang Yu बोलती है कि मैं खाना खा कर आई हूँ एक फूड स्टॉल में। तो फिर उसका भाई पूछ रहा होता है कि कौन से फूड स्टॉल में और तुम्हें वहाँ पर कौन लेके गया। तो फिर वो बताती है कि Ming Tian मुझे वहाँ पर लेके गया। Ming Tian अपने घर पर होता है और वो अपने भाई के लिए एक ताइक्वांडो ड्रेस लाता है और वो उससे बोल रहा होता है कि तुम ताइक्वांडो सीख सकते हो। उसकी बहन ही बोलती है कि मुझे भी सीखना है, तो फिर वो उसे भी परमिशन दे देता है। सुन हाओ अपनी मॉम से बात कर रहा होता है तो फिर उसकी मॉम बोलती है कि मैं यहाँ पर पूरे साल भर काम करती हूँ और मैं बता सकती हूँ कि कौन लवर से कौन अफेयर कर रहा है और कौन किससे फ्लर्ट कर रहा है। उसकी मॉम बोलती है कि जो लड़की आई थी तुम्हारे क्लासमेट के साथ उन दोनों की आंखों में प्यार था। Ming Tian का भाई अपने ताइक्वांडो क्लब में होता है तो फिर वहाँ पर एक छोटा बच्चा होता है और उसे बोल रहा होता है कि मेरे डैड ने मेरे लिए एक टीचर रखा है ताकि मैं Zheng Ze University में जा सकूँ। लड़का Ming Tian के भाई से पूछता है क्या तुम्हारे पास कोई टीचर है? तो फिर वो बोलता है कि मेरे पास Fang Yu, चेंग यान और शाओमी जैसे टीचर हैं। फिर वो लड़का बोलता है कि तुम झूठ बोल रहे हो कि तुम Fang Yu को जानते हो। फिर उसकी बहन भी कह रही होती है कि मेरा भाई झूठ नहीं बोल रहा, हम सच में Fang Yu को जानते हैं। फिर वो दोनों लड़ाई करने लग जाते हैं। तो फिर वहाँ पर उनके टीचर आते हैं और वो Ming Tian के भाई को डांट रहे होते हैं। Ming Tian का भाई वहाँ से चला जाता है। Ming Tian अपने दोस्तों के साथ कैंटीन में खाना खा रहा होता है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर Fang Yu आती है तो फिर सारे बच्चे देखकर उसे चौंक जाते हैं क्योंकि Fang Yu कभी भी कैंटीन में नहीं आती है। पर सुनहाओ भी होता है और वो बोल देता है कि Fang Yu और Ming Tian मेरे फूड स्टॉल पर आए थे खाना खाने के लिए। Ming Tian बोलता है कि हम दोनों गलती से टकरा गए थे। तो फिर सुनहाओ बोलता है कि Fang Yu ने ऐसा नहीं कहा था, उसने कहा था कि वो तुम्हें ट्रीट कर रही है।
चेंग यान बोलती है कि तुम मेरी फ्रेंड हो और तुमने मुझे इनवाइट नहीं करा। तो फिर शाओमी बोल रही होती है Ming Tian से कि तुम मुझे बताओ कि ये तुम्हें ट्रीट क्यों कर रही थी डिनर। Ming Tian को कॉल आता है ताइक्वांडो क्लब से और वो उसे बताते हैं कि तुम्हारा भाई कहीं भाग गया है। तो फिर Ming Tian वहाँ से चला जाता है। शाओमी सुनहाओ से बात कर रही होती है और वो उससे पूछती है क्या तुम Fang Yu को लाइक करते हो, तो फिर वो हाँ बोलता है। फिर शाओमी बोलती है कि इस मोमेंट से तुम Ming Tian को क्लोज नहीं जाने दोगे Fang Yu के। शाओमी बोलती है कि हम दोनों पेयर में काम करेंगे, मैं Ming Tian को अपना बना के रहूँगी, इस वजह से Fang Yu तुम्हारी हो जाएगी। Ming Tian का भाई यूनिवर्सिटी के बाहर होता है, वहाँ पर Fang Yu होती है और वो उसे बोल रही होती है कि तुम्हारा भाई यहाँ पर नहीं है। तो फिर वो बोलता है कि मैं तुमसे मिलने के लिए आया हूँ क्योंकि मेरा बच्चा यकीन नहीं कर रहे कि मैं तुम्हें जानता हूँ, क्या तुम मेरे साथ मेरे ताइक्वांडो क्लब में चलो। वो वहाँ अपने क्लब में होता है तो फिर शाओफिंग उसके पास आती है और उससे पूछ रही होती है क्या तुम मेरे साथ मूवी देखने चलोगे, तो फिर वो मना कर देता है। Fang Yu Ming Tian के भाई के साथ जाती है उस क्लब में, तो फिर बच्चे समझ जाते हैं कि ये लड़का झूठ नहीं बोल रहा था। फिर Ming Tian प्रॉमिस करती है उन सारे बच्चों से कि वो महीने में एक बार यहाँ पर आएगी और इन सब के साथ खेलेगी और इन्हें पढ़ाएगी। फिर वहाँ पर Ming Tian आता है और वो अपने भाई बहनों को बाहर ले जाता है। तो फिर उनसे पूछ रहा होता है कि तुमने लड़ाई क्यों स्टार्ट करी, तो फिर उसकी बहन बताती है कि वो लड़का हमें झूठा कह रहा था और वो लड़का ये भी कह रहा था कि हमारे पेरेंट्स मर चुके हैं। Ming Tian कहता है कि तुम्हें फ़ाइट नहीं करनी चाहिए और ना ही क्लास स्किप करनी चाहिए, भले ही हमारे पेरेंट्स नहीं हैं, हार्डवर्क करना चाहिए ताकि तुम एक एग्जाम्पल सेट कर सको। Ming Tian बोलता है कि भले ही हमारे पेरेंट्स नहीं हैं बट मैं तुम्हारे साथ हूँ। लियो गान चेंग यान के फादर क्लब में होता है तो फिर वहाँ पर चेंग यान आती है और अपने फादर से बोलती है कि मैं रनिंग के लिए जा रही हूँ। तो फिर उसके फादर बोलते हैं कि तुम्हारे साथ लियो गान भी जाएगा। Ming Tian Fang Yu के साथ होता है, उसके साथ उसके भाई बहन भी होते हैं। तो फिर उसके भाई बहन देखते हैं कि वहाँ पर हॉट डॉग का गिव अवे हो रहा है। फिर वो सारे वहाँ पर जाते हैं और उन्हें पता चलता है कि सिर्फ जो एटीन प्लस हैं वो ही इस कॉम्पिटिशन में हिस्सा ले सकते हैं। Ming Tian Fang Yu से पूछता है क्या तुम मेरे साथ पार्टिसिपेट करोगी, तो फिर वो मान जाती है। वो कंपटीशन में हिस्सा लेते हैं और वो जीत जाते हैं। फिर कंपटीशन के बाद वो दोनों एक दूसरे का फेस साफ कर रहे होते हैं। Ming Tian की बहन बोल रही होती है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो फिर Ming Tian की गर्लफ्रेंड Fang Yu बन जाएगी। Ming Tian का भाई बोलता है मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। तो फिर Fang Yu के पास जाता है और उससे बोलता है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। फिर वो नीचे बैठती है और वो उससे बोल रहा होता है कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो फिर मैं भी बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग हो जाऊंगा और Ming Tian से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो जाऊंगा। Ming Tian अपने भाई का मुंह बंद करता है। लियो गान चेंग यान के साथ रनिंग करने के लिए गया होता है। शाओमी ने सुनहाओ को आइडिया दिया होता है कि वो Ming Tian को अपने फूड स्टॉल पर हायर कर ले। Ming Tian वहाँ पर काम कर रहा होता है तो वो शाओमी उसके पास जाती है और उससे बोलती है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी। थोड़ी देर बाद वहाँ पर यी चैन आता है। Ming Tian की छोटी बहन Fang Yu को कॉल कर रही होती है और अपने घर पर बुला रही होती है। यी चैन Ming Tian को परेशान कर रहा होता है पर वो उसे कुछ भी नहीं बोल रहा होता। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ पर लियो गान आता है और वो यी चैन से कहता है कि तुम ये सब क्या कर रहे हो। फिर लियो गान यी चैन को डांटता है और वहाँ से भेज देता है। तो फिर लियो गान उसकी तरफ से माफ़ी मांग रहा होता है। वहाँ पर लियो गान के साथ चेंग यान भी आई होती है। थोड़ी देर बाद Ming Tian के साथ चेंग यान और शाओमी के घर जा रहे होते हैं। जब वो तीनों घर पर पहुँचते हैं तो फिर वो देखते हैं कि वहाँ पर Fang Yu पहले से ही मौजूद है।
तो सारे अंदर बैठे होते हैं और खाना खा रहे होते हैं। तो फिर शाओमी पूछती है, ये इतने सारे हॉट डॉग कहाँ से आए? Fang Yu और Ming Tian दोनों एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं। तो फिर जो Ming Tian का छोटा भाई होता है वो बोलता है कि हमने इन्हें जीता है। तभी Ming Tian उसका मुंह बंद कर देता है। थोड़ी देर बाद वो वहाँ से जा रहे होते हैं। तो फिर चेंग यान Fang Yu से पूछी होती है, क्या तुम उसे पसंद करती हो? Fang Yu कुछ भी जवाब नहीं दे रही होती। Ming Tian के घर पर Fang Yu की वाटर बॉटल छूट जाती है तो फिर उसे वापस देने के लिए जा रहा होता है। चेंग यान उससे पूछ रही होती है। तो फिर Fang Yu उससे बोलती है कि तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड हो पर तुम मुझे अच्छे से नहीं जानती हो, मैं Ming Tian जैसे लड़के को क्यों पसंद करूँगी। Fang Yu बोलती है कि Ming Tian मुझसे बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और उसमें ऐसी कौन सी क्वालिटी है जिसके लिए मैं अट्रैक्ट हो जाऊँ। Fang Yu बोलती है कि तुम ये याद रखना कि मैं उसे पसंद नहीं करती हूँ। तो फिर वो दोनों वहाँ से चली जाती है और वहाँ पर Ming Tian भी खड़ा होता है और वो ये सारी बातें सुन लेता है। Ming Tian अपने घर में बैठा होता है और वो थोड़ा उदास होता है। अगले दिन Fang Yu लाइब्रेरी में जाते हैं तो फिर वहाँ पर जितनी भी लड़कियाँ होती हैं उसे देखकर सरप्राइज हो जाती हैं। Fang Yu वहाँ से कुछ किताबें लेती हैं और उनमें से एक बुक का नाम होता है romance between a strong woman and a weak man. Fang Yu वो बुक्स पढ़ रही होती है तभी वहाँ पर Ming Tian आता है और वो सारी बुक छुपा देती है। फिर वो दोनों बाहर जाते हैं तो फिर Ming Tian उससे कह रहा होता है कि मैं तुम्हारी बाईसाइकिल नहीं ले सकता हूँ, वो बहुत ज़्यादा महंगी है, इसके बदले में मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा। Fang Yu मना कर रही होती है तो फिर Ming Tian कहता है कि अगर तुम्हें मेरी ज़रूरत है तो फिर तुम मुझे बताना। Ming Tian के घर पर कोई पार्सल छूट जाता है और उसमें एक केक होता है तो फिर जो उसका छोटा भाई होता है उस केक को खा लेता है। शाओमी Ming Tian के घर पर आ रही होती है ताकि वो उन सब के लिए डिनर बना सके। Fang Yu Zhang Chunhua के पास बैठी होती है और उससे बोल रही होती है, क्या मैं आपसे सवाल पूछ सकती हूँ, ये मेरी दोस्त के लिए। तो फिर वो बोलती है ये चेंग यान के लिए। Fang Yu बोलती है हाँ। तो फिर Fang Yu बोल रही होती है कि चेंग यान का एक दोस्त बना है और वो उसके साथ बहुत ही अच्छे से घुल मिल रही है, पर किसी वजह से जो उसका फ्रेंड है वो उसे फेवर रिटर्न कर रहा है। फिर वो पूछती है Fang Yu से क्या वो पर्सन लड़का है, तो फिर वो हाँ बोलती है। फिर वो पूछती है क्या चेंग यान उसे पसंद करती है, तो फिर Fang Yu बोलती है शायद। Zhang Chunhao बोलती है कि मान लो चेंग यान को अपनी फीलिंग के बारे में पता नहीं है और उस लड़के को भी अपनी फीलिंग के बारे में कुछ भी नहीं पता, पर वो लड़का एक स्टेप पीछे ले रहा है ताकि वो फ्यूचर में एक स्टेप आगे ले सके। Fang Yu बोलती है शायद वो लड़का उसे पसंद नहीं करता, तो फिर Zhang Chunhao बोलती है शायद वो लड़का उससे दूरी रखना चाहता है। Zhang Chunhao बोलती है या तो कोई मिसअंडरस्टैंडिंग होगी दोनों के बीच में। शाओमी Ming Tian के घर पर पहुंचती है तो फिर वहाँ पर जो उसका छोटा भाई होता है वो रो रहा होता है क्योंकि उसके स्टमक में पेन हो रहा होता है। फिर वो उसे हॉस्पिटल लेकर जाती है। Ming Tian हॉस्पिटल जाता है और उसे पता चलता है उसका भाई बिल्कुल ठीक है। तो फिर शाओमी उसे वो केक देती है। तो फिर वो बोलता है कि इस कोरियर कंपनी के बारे में मैं जानता हूँ और मैं उस आदमी को पता लगा लूँगा। Ming Tian पता लगा लेता है और वो लड़का होता है यी चैन। Ming Tian वहाँ से गुस्से में चला जाता है। तो फिर शाओमी चेंग यान को कॉल करती है और बताती है कि Ming Tian कहाँ गया है। फिर चेंग यान Fang Yu को कॉल करके बताती है। Ming Tian उनके क्लब में जाता है तो फिर वहाँ पर शाओ फेंग आती है और वो पूछ रही होती है ये कौन है। तो फिर वहाँ पर जो लड़के होते हैं वो बताते हैं कि यही वो लड़का है जिसे कि Fang Yu ने चुना है। शाओ फेंग Ming Tian से लड़ रही होती है और वो उसे बुरी तरह पीट रही होती है। फिर वहाँ पर लियो गान आता है और वो शाओ फेंग को दूर करता है। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ पर Zheng Ze University के स्टूडेंट आते हैं।
शाओमी सुनहाओ को कॉल करके हॉस्पिटल बुलाती है और बोलती है कि तुम इन सबका ख्याल रखना। तो सब बाहर जाते हैं तो फिर देखते हैं कि वहाँ पर Fang Yu और चेंग यान है। तो फिर Fang Yu बोल रही होती है कि तुम सब Ming Tian को हमें दे दो और हम यहाँ से चले जाएंगे। लुकान कहता है कि Ming Tian ने मुझसे कहा है कि हमारे क्लब में से एक मेंबर ने उसे नुकसान पहुँचाया है, तुम्हें कम से कम मुझे इन्वेस्टिगेट तो करने देना चाहिए। Ming Tian वहाँ पर आता है तो फिर चेंग यान जब उसे देखती है तो फिर बोलती है तुम ऐसे इंजर्ड कैसे हो गए। जब वो उनके पास आ रहा होता है तो फिर वो स्टूडेंट वहीं पर रोक लेते हैं। वहाँ पर शाओमी आती है, जब वो Ming Tian को देखती है तो फिर उसे गुस्सा आ रहा होता है। फिर वो तीनों उन सबसे लड़ने जा रही होती है, तभी वहाँ पर जैंग चुन हो जाती है। फिर वो उन सबको लड़ाई करने से रोकती है। तो फिर Fang Yu, Ming Tian, Cheng Yan और शाओमी प्रिंसिपल के ऑफिस में खड़े होते हैं। Ming Tian बोलता है कि ये सब मेरी वजह से हुआ है, आप सिर्फ मुझे पनिशमेंट दीजिए। चेंग यान बोलती है कि उन्होंने पहले इसे परेशान किया था। फिर शाओमी बोलती है कि जो उसका भाई है वो भी हॉस्पिटल में है। प्रिंसिपल नहीं मान रहे होते तो फिर चेंग यान बोलती है कि आप Ming Tian को पनिश करोगे, स्कूल के रूल के अकॉर्डिंग Ming Tian को एक्सपेल्ड होना होगा। Fang Yu बोलती है कि अगर आप इंसिस्ट करोगे Ming Tian को विड्रॉ करने से तो फिर मैं भी इसके साथ विड्रॉ हो जाऊंगी स्कूल से। फिर चेंग यान और शाओमी बोलती हैं कि हम भी विड्रॉ हो जाएंगे स्कूल से। प्रिंसिपल Ming Tian से बोलते हैं कि ये सब तुम्हारी हेल्प कर रही है, तुम्हें कुछ कहना है? तो फिर Ming Tian कहता है कि आप मुझे एक और चांस दे दो, मैं स्कूल को छोड़कर नहीं जाना चाहता। प्रिंसिपल बोलते हैं कि लास्ट टाइम तुमने कहा था कि मैं यहाँ से चला जाऊँगा, अब तुम कह रहे हो यहाँ से नहीं जाऊँगा। Ming Tian बोलता है मैंने सोचा था कि टाइम के साथ वो सारे भूल जाएंगे, पर अब मुझे अपनी स्ट्रेंथ यूज़ करनी होगी ताकि मैं उन सबको प्रोटेक्ट कर सकूँ। लुगान अपने क्लब में पूछ रहा होता है ये सब कैसे हुआ, तो फिर यी चेन बोल रहा होता है कि उसकी ही गलती थी। तो फिर लियोगान बोलता है कि मैंने पहले भी देखा है कि जो तुम्हारा एटीट्यूड है Ming Tian की तरफ। फिर शाओ फेंग बोल रही होती है लियोगान से कि तुम जेइंग के स्टूडेंट हो या फिर Zheng Ze University के स्टूडेंट हो। लियोगान बोलता है कि मुझे चिंता है अपने क्लब के नाम और स्कूल की इज्जत के बारे में। शाओ फेंग बोलती है कि तुम उनका ही साथ दोगे क्योंकि तुमने चेंग यान के डैड को अपना कोच बनने के लिए पूछा है। शाओ फेंग बोलती है कि तुम्हें चेंग यानान और जिंग यूनिवर्सिटी के बीच में किसी एक को चूज़ करना होगा। लुगान बोलता है कि ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। फिर थोड़ी देर बाद शाओ फेंग वहाँ से चली जाती है। फिर सुन हाओ Ming Tian से मिलने के लिए आता है और वो उसे बताता है कि तुम्हारा भाई डिस्चार्ज हो गया है और मेरे घर पर है। सुन हाओ पूछता है कि प्रिंसिपल ने क्या कहा, तो फिर Ming Tian बताता है कि प्रिंसिपल ने कहा है कि अगर मैं प्रिलिमिनरी राउंड में अच्छा करूँगा तो फिर वो मुझे यहाँ पर रहने देंगे। फिर Ming Tian Fang Yu के पास जाता है और वो उसे thank you बोल रहा होता है। तो फिर Fang Yu उससे बोलती है कि मैंने ये सब इसलिए नहीं किया कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, मैंने ये इसलिए किया है क्योंकि तुम एक वैल्यूएबल एसेट हो Zheng Ze University के लिए। फिर Ming Tian वहाँ से जाता है। तो फिर रात को Fang Yu, चेंग यान और शाओ में Ming Tian के घर पर जाती हैं। Ming Tian किचन में खाना बना रहा होता है तो फिर वहाँ पर शाओमी जाती है और उसे बोलती है मैं तुम्हारी हेल्प करती हूँ। तो फिर शाओमी उससे बोल रही होती है मैं फ्यूचर में तुम्हारी हेल्प करती रहूँगी या फिर शायद मैं यहीं पर रहने के लिए आ जाऊँ। चेंग यानान Fang Yu से बोल रही होती है कि अगर तुम ऐसे ही करती रही तो फिर तुम्हें बाद में रिग्रेट होगा।
अगले दिन से Ming Tian ट्रेनिंग लेना शुरू कर देता है उन तीनों से। Ming Tian बॉक्सिंग क्लब में होता है तो फिर वहाँ पर सुनाओ आता है और वो उन दोनों से बोल रहा होता है कि मैं भी Ming Tian के साथ ट्रेनिंग करना चाहता हूँ। फिर वो दोनों मान जाती हैं। चेंग यान Ming Tian को फाइटिंग के बारे में बता रही होती हैं। ट्रेनिंग के बाद शाम को Ming Tian आइसक्रीम की शॉप पर जाता है अपने वर्क के लिए। थोड़ी देर बाद वहाँ पर Fang Yu आती है। Fang Yu बाहर बैठी होती है और वो उस रैबिट को बुलाती है और उससे बोलती है कि मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। Fang Yu बोलती है कि मेरा एक फ्रेंड है, उसे मदद की ज़रूरत है और मैं उसकी मदद करना चाहती हूँ, पर वो मेरी मदद नहीं लेना चाहता। वो तरीके ढूंढता रहता है ताकि वो मुझे पे बैक कर सके। Fang Yu बोलती है कि मैं उसके सामने हमेशा कुछ ना कुछ गलत कह देती हूँ। Fang Yu बोल रही होती है कि मुझे ज़रूरत है एक ऐसे वे की ताकि मैं उसकी हेल्प कर सकूँ। अगले दिन Ming Tian के साथ ट्रेनिंग शाओमी कर रही होती है। कुछ टाइम बाद Ming Tian अपनी जॉब पर चला जाता है। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ पर चेंग यान, शाओमी और सुनहाओ आते हैं। Ming Tian पूछता है कि तुम सब यहाँ पर क्यों आए हो, तो फिर वो बोलते हैं कि हम तुम्हारी हेल्प करने के लिए आए हैं। Fang Yu पूछ रही होती है चेंग यान से तुम कहाँ पर हो, तो फिर चेंग यान उसे बताती है कि हम Ming Tian के साथ हैं। सारे Ming Tian की हेल्प कर रहे होते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ पर Fang Yu आती है और वो Ming Tian से बोलती है कि मैं भी तुम्हारी हेल्प करूँगी। कार वॉश करने के बाद वो सारे एक जगह पर बैठे होते हैं। तो फिर Ming Tian उसको thank you कह रहा होता है और बोल रहा होता है कि अगर तुम मेरी पहले हेल्प करते तो फिर मैं तुम्हारी हेल्प एक्सेप्ट नहीं करता, बट अब मैं चेंज हो चुका हूँ और मैंने सोचा है कि अब मैं दूसरों की हेल्प लूँगा। Fang Yu Ming Tian की तरफ देख रही होती है। Ming Tian अपने घर पर जा रहा होता है और बहुत ज़्यादा खुश होता है। तो फिर उसे याद आता है कि Fang Yu ने उससे क्या क्या कहा था। लेकिन सारे स्टूडेंट को पता चलता है कि एक डांस पार्टी होने वाली है और उसमें Zheng Ze University के स्टूडेंट भी इन्वाइटेड हैं। फिर सारे स्टूडेंट प्रिपरेशन में लग जाते हैं डांस पार्टी के लिए। Fang Yu Ming Tian के साथ उसके भाई के क्लब में जाती है और वहाँ पर उन्हें कुछ सिखा रही होती है। जब वो वापस लौट रहे होते हैं तो फिर रास्ते में एक बच्चे की काइट फंसी होती है एक पेड़ पर। तो फिर Ming Tian हेल्प करता है Fang Yu के साथ उसकी। Ming Tian पूछता है कि तुमने इनकी हेल्प क्यों की, तुमने उस दिन मकाओ में उस ओल्ड लेडी की हेल्प नहीं की थी। Ming Tian बताती है कि उस दिन मैंने उस कार्ट को किस वजह से मारी थी क्योंकि उसके सामने एक छोटी बच्चे आने वाली थी। Ming Tian बोलता है कि तुमने मुझे ये बात पहले क्यों नहीं बताई, तो फिर Fang Yu बोलती है कि जब मुझे लगता है कि मैंने कोई चीज़ सही की है तो फिर मैं नहीं समझती कि मैं किसी को एक्सप्लेन करूँ। शाओमी सुन हाओ के घर पर जाती है ताकि वो उसे पार्टी के लिए कपड़े दिला सके। Ming Tian अपने घर पर जाता है तो फिर वहाँ पर यी चैन होता है और वो उसे परेशान कर रहा होता है। जैसे ही यी चैन उसे पंच मारने जा रहा होता है तभी वो उसका हाथ पकड़ लेता है। Ming Tian उसे पंच मारने जा रहा होता है पर वो उसे पंच नहीं मारता और कहता है कि मैं तुम्हें पंच मारना चाहता हूँ पर मैं स्कूल के रूल्स की वजह से तुम्हें पंच नहीं मार सकता, हम दोनों कॉम्पिटिशन में मिलेंगे। सारे यूनिवर्सिटी में बैठे होते हैं तो फिर वो सारे डांस पार्टी की बात कर रहे होते हैं। तो फिर Ming Tian बताता है कि मैं उस पार्टी में नहीं आ पाऊँगा। थोड़ी देर बाद शाओमी Ming Tian को जगह पर लेकर जाती है और वो उसे कुछ कपड़े दे रही होती है। तो फिर Ming Tian बोलता है कि मैं ये नहीं ले सकता, तुमने हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करी है। शाओमी नहीं मान रही होती तो फिर Ming Tian कुछ पैसे बाहर निकालता है और उसे दे रहा होता है और कह रहा होता है कि आप ये पैसे प्लीज़ रख लो, नहीं तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। Ming Tian वहाँ से लाता है और वो कपड़े नहीं लेता। तो फिर शाओमी बोल रही होती है कि ऐसे टाइप के लड़के कैसे हो सकते हैं, एम्बिशियस और हैंडसम दोनों।
मैं अब Ming Tian को और भी ज़्यादा पसंद करने लग गई हूँ। Ming Tian को प्रिंसिपल बुलाते हैं और वो उससे पूछ रहे होते हैं कि तुम पार्टी में आओगे तो फिर वो मना कर देता है। तो फिर प्रिंसिपल बोलते हैं कि तुमने जो किया उसी वजह से मैं पार्टी रख रहा हूँ और तुम्हें आना होगा। अगले दिन पार्टी होती है तो फिर सारी लड़कियों को चेक किया जा रहा होता है ताकि उनके पास कोई हथियार तो नहीं है। तो फिर सारी लड़कियों के पास कुछ ना कुछ हथियार निकलते हैं। यानान और शाओमी Fang Yu का इंतज़ार कर रहे होते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ पर जी इंग यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट आते हैं। फिर वहाँ पर Fang Yu आती है तो फिर वो बोल रहे होते हैं कि Ming Tian आज यहाँ नहीं आएगा क्या? वहाँ पर सुनहाओ भी आता है। फिर वो सारे अंदर जाते हैं और पार्टी स्टार्ट होने वाली होती है। फिर पार्टी स्टार्ट होती है, फिर वहाँ पर Ming Tian आता है तो फिर जितनी भी लड़कियाँ होती हैं वो सब उसे ही देखने लग जाती हैं। वो बहुत ही ज़्यादा हैंडसम लग रहा होता है। शाओमी Ming Tian के पास जाती है और वो उसे अपना डांस पार्टनर बनने को कह रही होती है। तो फिर वो कहती है मुझे डांस नहीं आता। फिर वहाँ पर चेंग यानान आती है और वो उसे अपने साथ लेकर जाती है। फिर वो सारे जगह पर खड़े होते हैं। तो फिर Fang Yu Ming Tian की तरफ देख रही होती है और बोल रही होती है क्या ये मुझे इन्वाइट करेगा डांस के लिए? फिर Ming Tian Fang Yu की तरफ बढ़ता है और वो उसे डांस के लिए पूछता है, पर ये सारी इमेजिनेशन होती है Fang Yu की। चेंग यानान एक जगह पर होती है तो फिर वहाँ पर शाओ फेंग आती है और वो उसे लड़ रही होती है और कह रही होती है कि तुम्हें कोई डांस पार्टनर नहीं मिला। फिर वो दोनों बेट लगाते हैं कि किसे पहले डांस पार्टनर मिलेगा। थोड़ी देर बाद वहाँ पर लियोगान आता है और वो चेंग यानान को डांस के लिए इनवाइट करता है।